अच्छा जीज, स्लाम अलेकुम दोस्तों, आज हम एक UAE का अकाउंट खुलेंगे, तो वो मैं आपको step by step process दिखाता हूँ, सबसे पहले आपने Amazon seller central के अंदर login करना है, अच्छा, दो तरीके हैं, आप Google पर जाके seller central.ae के अंदर भी जा सकते हैं, वो आपको direct ले जाएगा, अगर आपको already कोई account नहीं है, अगर आपको कोई already account है, कोई marketplace है, तो आप यह देख सकते हैं, यहां से देखे हैं, मेरे यह सारे marketplace हैं मेरे पास, ठीक है, और यहां पर आके, आपने अपनी marketplace में आके, और top left corner की उपर देखना है, यहां पर यह बाल ब लगा हुआ है, इसको आपने drop down करना है, drop down करके आपने add marketplace डाल देना है, ठीक है, तो थोड़ा सा slow चल रहा है, लेकिन जब आप add marketplace करेंगे, तो यहां पर sell globally, के नीचे, Americas, Europe, Asia specific and Middle East and North Africa आजाएगा, ठीक है, आपने Middle East और North Africa को दुबाना है, और अगर आपके पास already account है, UAE का, तो आपने इस button को दुबा देना है, आपका account अगर separate है, तो फिर आपने अपने दूसरे accounts के साथ लिंक करना है, एक ही user interface, यानि के एक ही dashboard से अगर आपने अपने करने हैं, तो फिर आप अपने सारे accounts लिंक कर सकते हैं, तो क्योंकि मेरे पास नहीं है account, तो मैं इसको दुबाऊंगा register new, तो register now, तो अभी हम इसको दुबा के registration के लिए जाएंगे, for UAE marketplace, so, मैंने ये process पहले start की थी, तो इसलिए मेरा ख्याल है, कि यहाँ पे okay, merchant picker, the picker provides you with the options, you switch to merchant and marketplace, for which you have permissions, so, merchant place, हम इसको दुबादेंगे, UK वाले को, ठीक है, okay, so, अभी मैं अपने UK वाले account के साथ, इसको merge करने लगाँ, सबसे पहला page, खुलता है registration के लिए, कि drop down करें, अगर आप business हैं, या आप individual हैं, so, मैं इस वक्त, individual account खोलूँगा, ठीक है, और यहाँ पे जहाँ पे वापका नाम पूछ रहे हैं, business का आपने, अगर individual खोलने हैं, तो आपने अपना नाम दाल देना हैं, पूरा, और अगर company के साथ खोल रहे हैं, तो आपने company का यहाँ नाम दाल देना हैं, और उसके बाद यह वादा बटन दबाना है, agree and continue, okay guys, यहाँ पे अब आपने अपनी detail डालनी है, आपका जो registered address है, अगर individual है, तो यह आपका residence का address हाएगा, अगर आप business है, तो पर यहाँ पे आपकी company का, और अगर आपकी company कोई, virtual address है, तो फिर वो यहाँ पे आप डालेंगे, ठीक है, मैं अपना residential address का लूँगा, because, मैं यह खोल रहाँ हूँ, individual account, sorry, यह, मैंने keyboard को रहाथ लग, अपने को वाज सी आती है, थूरा सा annoying है, लेकिन, sorry, you have to talk with it, बाद में इसको check करूँगा, यह क्या नग रहाँ, sorry, पुरा टाइम लग रहाँ, अच्छा, चूज यूर यूनीक बिस्निस डिस्प्ले नेम, so, यह वो नाम आएगा, जो store का, जो आपका, जब customer आपके store में आएगा, तो यह नाम उसको दिखेगा, अब यह नाम आप change भी कर सकते हैं, settings में जाके, so, अगर आप अभी नहीं भी आपको याद याद याप, आप नहीं आपने भी सोचा, तो आप परिशान नहीं हो ना, आप इसको बात में change कर सकते हैं, तो मैं इसको फूर भी random name चूज कर लेता हूँ, मैंने limited डाल दी है, limited डालने की ज़रूर्ट रही है, आप कुछ भी डाल सकते हो, आप अपना नाम डाल के, कर सकते हो, जिसरा मेरा नम शहजादा फैसल अली है, मैं कहसे कोई शहजादा शॉप और शहजादा स्टोर फ्रंट और या अपनी प्रोड़क के साल लिंक कर सकता हूँ, अगर मैं बैट शीट बेज़ता हूँ, देन सुपर बैट शीट, अमेजिंग बैट शीट, चीप बैट शीट, इस तरह के आप नेम्स चूज कर सकते हैं, अबी यह SMS करना चाहरे हैं फॉर वन टाइम पास्कोड, उसके लिए मैं अपना नंबर डाल दिया हूँ यहां पर और यहां पर हम करेंगे टेक्स्ट मी नाउ, तो अभी मुझे टेक्स्ट आ जाएगा मेरे फोन के उपर, जो के आगया है, और उसका जो वन टाइम होँगा, ओके यहां पर आपने देखा है, टिक आगी और नीचे लिखा हुआ है, वेरिफिकेशन, सुक्सेस्पली कम्प्लीट, अब हम क्या करेंगे, इसको सेवन किंटिन्यू दुबाएंगे, ओके तो कभी-कभी वो आपका आड्रेस जो आपने खुट डाला है, वो उसक के अंदर जो सिस्टेम है, पोस्टर सिस्टम जो है, रॉयल मेल का जो डेटाबेस है, उसके अंदर जो अड्रेस सज़ेस्ट होता है, उसको ओल्विस क्लिक करना है, अगर आपके भी यह पे जाएगा, तो आपने, अगर वो आपको सज़ेस्ट कर रहे हैं, कि यह अड्रेस तो उसको आप चेक कर लिए, अगर तो मिलता-जूलता है, तो उसको क्लिक करें, अगर तो बिल्कुल ही नहीं मिलता-जूलता तो फिर इसको डपल चेक कर लिए उक है उन्हेंने जो suggest किए है है, मैंने उसको click कर दिया, ताके उन्होंने भी सारा data जो उठेकर उठाया है được आधी real data based on so you can make a bomb 7 continue doing it okay the city and area you entered is not oh you entered is not eligible for easy ship sales ship as a typical amazon mfc delivery model for sellers where you work with an external courier our shipping carrier to send packages to your customers you will not be able to offer COD on those orders so save and continue क्योंकि मेरा residence address इधर है लेकिन मैं कौन सा दुबाई में बैठके या कहीं पे भी UAE में बैठके sell करने लगा हूँ so मैंने FBA करना है okay so अभी वो payment method मांग रहे हैं ठीक है so इसके लिए मैं payment method डालने लगा हूँ इस area को मैं थोड़ा बलड कर दूंगा ताके यह information जो है private and confidential है तो ऐसी ही रहेगी निशाला बला so let me just go and get the details okay guys अच्छा मैं सिर्व इदर अपनी card की detail उसकी expiry date डाल रहा हूँ और card holder का नाम डाल रहा हूँ जो के मेरा अपना नाम आएगा okay billing address obviously जिस address पे आपका card registered है आपने वो address डालना है यहाँ ठीक है मेरे case में तो मेरा ही address होगा जो के already ticked है इसको मैं save करूँगा okay so make sure next screen को पर आपने master card है या visa card है उसको tick लगा होगा already अगर आपने एक और card करना है या दो और card करना है तो वो भी आप कर सकते हैं लेकिन मैंने एक ही card add करना है और उसी को मैं save and continue करूँगा okay so about yeah payment information to tell us about your products and do you have barcodes at okay do you brand the products you wish to sell and some of men don't know that some of them down here and how would you like to list your products use your own product inventory create a inventory file list products one by one मैं डालूंगा इदर list products one by one ठीक है क्योंकि private label अगर आप कर रहे हैं तो यह आपने click करना है अगर आप private label नहीं कर रहे हैं आप wholesale कर रहे हैं तो wholesale के लिए आपने यह जो दो उपर है इन दोनों में से एक click करना है अगर आपने अपनी inventory file बना यह cbs file उसको बोलते हैं अगर आप यह आपका supplier आपको देगा वो file तो आप उस file को इसको click करके आप पर वो सारा अगर आपके बस चार सो पान सो अपको वन बाइ वन नहीं डालनी पडेंगी आप सार एक ही file उपलोड करोगे तो वो सारे database इसको pick कर लेगा और आपकी सारी inventory जो आपकी इन दोनों में से मेरे पास मैंने private label करना है तो मेरे पास एक है दो प्रॉडक्स होंगे से जादा नहीं तो में लास्ट वला करके और करके और कंट्यू करूंगा I think we're going on to product information so tell us about the product categories you can also add or edit these later on so um on the garbage in it so subset I'm going to go into home and garden I'm going to go into supplies kitchen tools outdoor sports baby products toys and games I'm going to click beauty grocery health and I'm going to click camera cell phone I'm going to go office products personal computers clothing not shoes and handbags, sunglasses, jewellery watches, automotive नहीं करते है ठीक है so यह वहली categories मैंने pick की है and what is your category अगर यहाँ भी कोई category उन्होंने miss की है और आपकी category इन में से किसी के अंदर नहीं fit आती फिर आप इसको कर सकते हैं यहाँ पर आप अपनी category उनको बता सकते हैं कि आपकी यह category है ठीक है और have a Jesu a beholden अभी आप अपकी यहाँ आपकी अपकी तुम सेछ्ड are you can say the country in which your business is located matching the verification documents to be submitted in the next few steps यहाँ पड्र ना प्नी कंट॥र है इस제로ify का किए रहत था इनचिणना मेरे case में UK है so United Kingdom and उसके बाद में next click करेंगे okay so passport information मांग रहा है ठीक है अभी मैं अपनी passport की information लेकर आता हूँ उसको उदर डालता हूँ I think हमें upload भी करना पड़ेगा just let me check this okay then okay so passport number इधर डालने मैंने 964 and 964 953 all right and expired date you have a doubt get second all December 20 24 expiry date country of issuance here UK okay and it I have a passport you but yes you have a name appear करता है उसने best S सही आपने डालना है यह पता नहीं क्या वाज है यह आपने स्पीकर प्रोपर्टी सेट अपनी हुए okay so साही मने इंफर्मेशन डाल दी है रेजिदेंशल अड्रेस भी मने और रड़ी उन्हों सेट किया हुआ था उसी को क्लिक करके अब मैंने सब्मिट दबादेना है और यह थिंक दिस वस लास्ट स्टेप अब वरिफिकेशन होगी अगर वरिफिकेशन अब मैं अपना पास्पोर की कपी और बैंक स्टेटमेंट भी ले आया हूँ और निचे अप्लोड अटेशन का भी ऑप्शन आ रहा है तो इसको भी क्लिक करके देखेंगे कि अगर मैं अगर कर सकता हूँ या नहीं अगर कर सकता हूँ तो फिर मैं अपना ये ट्रिलिटी बिल भी इसके अंदर एड़ कर भूँगा तो फिर्स्ट वाल एसके अप्लोड ये आप पढ़ लीजेगा जरूरी मैंने तो कही बार पढ़ है तो ये सिरफ इतना बता रहा है कि आपके जो डॉक्यमेंट्स है किस क्वालिटी की होने चाहिएं गलर होने चाहिएं ग्रॉपनी होने चाहिएं प्डिय प्रमेट में होन बडियां है मैं आपय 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 आपयाद छिकर शो नो ट थेस्टों सूल जिएस्टी प Suppose ये दिश पहल भी अंचीट वने चेस बांचीट के heald I just have to look where I have put them folder में याद नहीं है कहां कि मैं रखते हुआ ओके गाइस अब यास थाइम लखे अभी दुबारे एक दाप ट्राइ करते हैं and continue करते हैं और new docs updated यहां पे पासपोर्ट का मैंने बोला था अब आप आप रॉंग यह इसे पासपोर्ट पासपोर्ट की कॉपी है यह फुल कलर की scan होनी चाहिए है पीडिया पॉर्मेट में सबसे बहतरी ही नहीं है और इसको क्रॉप नहीं करना है तो इसको कर देते हैं open and यह upload हो गई है उसके बाद बाद बैंक स्टेटमेंट so upload continue and we will go with the bank statement and open okay alright okay so वो जो option था मैंने जो सोचा था कि यह मझे additional documents submit करने देगा ले कि नहीं so it's okay maybe this is more than enough for them to verify my account अभी मैंने submit का button देबान है and let's see if they verify me straight away if not then maybe they will ask for further verification last time मैंने ऐसे हुआ था and it took four months to get my account verified so always be certain that you all the steps follow कर रहे है आप कोई भी चीज़ मिस नहीं कर रहे है documents आप के पूरे है जो नाम लिखा हुआ है आपके Amazon account में वही नाम के documents है और दूसरी चीज़ है जो के obvious है make sure के कोई papers नहीं missing अगर आपका bill है तो bill के अगर चार पेज है उसमें से सरफ आपने दो सेंट किया है या एक सेंट किया है बाकि तीन नहीं किया है तो वो भी acceptable नहीं है आपको चार पेज हैं तो चारो सेंट करने परेंगे और उसके अलाबा सस्कान आपने ही कॉलिटि की करवानी है अपने मुबाइल पोन से नहीं करें नहीं अपने मुबाइल से फोटो कैंज के सेंट करने की कोशिश करें take your time trust me ये जो moment है ये जो time है मुझे पता है आपको एक रात वेट करना परेगा दूसरे दिन शॉप को लेगी धर आप खजल होगे जाओगे डूंड होगे okay so we have received a notification it says thank you for your request we have received your information and may reach out to you for further clarification with n2 business days so I don't think they're happy with my identification so यह लोग क्या करेंगे यह मुझे अब दो दिन बाद contact करेंगे और मेरे से मेभी और verification के लिए documents मांगेंगे it's not a problem मैं अपना utility bell भी send कर दूंगा और भी मेरी bank statements और भी मेरी चीजें हैं जो send कर सकता हूँ so अगर आपके साथ भी ऐसा होते है then don't worry it's not the end of the world आपके पास full opportunity मिलती है appeal करने की और आपके पास enough time होता है इनको जवाब देने का तो yeah that's it video अब यहां पर bus करते हैं क्योंकि account जो है वो चला गया है towards verification process and जैसे ही मुझे दो दिन बाद इसका जवाब आएगा मैं comments में आपके नीचे है यह description में upload कर तोंगा ताके आप लोगों को पता होके इसका outcome क्या थी unfortunately आज इसकी outcome ने निकल सकी for obvious reasons but don't worry we will have an answer back in the next few days inshallah okay take care guys and before I go don't forget to subscribe with the big red button just below the screen and right next to that bell icon and press that as well so that you are getting notifications as soon as you and soon as I upload the next video you will have that video and notifications straight away from YouTube themselves other than that if you have any suggestions if you want any videos that you are interested in then then मुझे बताएं मैं आपके next videos जो है आपकी मर्जी के upload करूँगा या उन topics के उपर बनाऊँगा जो topics आपको चाहिए है जिसके उपर आपको interest है तो सिर्फ comments में लिखके मुझे बता दीजेगा okay guys thank you Allah